सड़क वहाँ पर चौड़े नहीं है, जिसकी वजह से आए दिन स्पॉट डेथ हो, होते रहती है। और जो भी होगा, अगर मेरी पॉसिबिलिटी है तो मैं वहाँ पर फैक्ट्री का निर्माण करूँगी, जहाँ AIMIM जो है वो अंबेडकर जी को मानने वाले, एक संविधान को फॉलो करने वाली पार्टी है। और रह गई बात राम और रहीम को मानने की, अगर वो पार्टी रहीम को मानती है और मैं राम को, तो अच्छी बात है कि ये एकता जो है आगे एक दिन रंग लाएगी। मैं बता दूं कि मैं सनातनी हूँ और जो प्राचीन इतिहास रहा है हमारा, जहाँ की प्राण प्रतिष्ठा जो आपने देखा होगा अयोध्या में हुआ, वहाँ भी ऑफिशियल गेस्ट अगर पहले थे तो वो निषाद थे और मैं उसी समुदाय को बिलोंग करती हूँ। मैं वोट जो हूँ लोगों के विकास के नाम पे मांगूंगी। लोग अगर चाहते हैं कि उनका विकास हो तो अच्छे उम्मीदवार को चुनिए।
हमारे साथ बातचीत करने के लिए Karakat AIMIM के लोकसभा प्रत्याशी Priyanka choudhary है, इनसे हम सीधा बात करेंगे। क्या कहिएगा मैम, आपके सामने तो इतने बड़े कद्दावर नेता upendra Kushwaha होंगे, कैसे उनसे लड़िएगा?
सबसे पहले मैं आपके चैनल के माध्यम से जो भी व्यूअर्स हैं और जो आपके फॉलोअर्स हैं उनका धन्यवाद देती हूँ कि आपने चैनल के माध्यम से मेरे विचार को जाना। आपको पता है उपेंद्र जी जो हैं उन्होंने हमारे गांव को, जो अमियावर पंचायत है, जहाँ की वर्तमान मुखिया मेरी सासू माँ राम दुलारी देवी हैं और जिला पार्षद मैं Priyanka choudhary हूँ, उसको गोद लिया था। और उसको गोद लेने के बाद जो है उन्होंने ऐसे कुपोषित बच्चे, ऐसा कुपोषित बच्चा बना दिया कि आज जो है वहाँ कोई विकास का नामो निशान दूर दूर तक नहीं है। एट प्रेजेंट वहाँ पर दो पुल, पाली पुल और दाऊदनगर पुल, हमारे क्षेत्र में वो डैमेज पड़ा हुआ है, जिसका रिपेयरिंग आज तक नहीं हुआ और जिसके बारे में मीन्स आगे चर्चा भी नहीं हुई कि क्या होने वाला है क्या नहीं। बिसाइड that Shahabad जो हमारा एरिया है उसमें कोई भी सरकारी मेडिकल कॉलेज नहीं है, जिसकी वजह से बच्चों को पलायन करके बाहर जो है पढ़ाई के लिए जाना पड़ता है। और हमारे एरिया में जो है इतने बड़े लोकसभा क्षेत्र में कोई ऐसा फैक्ट्री भी नहीं है कि जहाँ पर लोग जा सके, जिसकी वजह से लोग बाहर जाते हैं माइग्रेशन करके रोज़गार के चक्कर में। अगर मैं आती हूँ सत्ता में तो ये सब चीज़ों को दूर हटाऊंगी। ये सब हटा करके मीन्स बहुत सारी चीज़ है, जैसे मैं मेडिकल सरकारी कॉलेज के लिए आ, काम करूँगी, मैं सड़कों का चौड़ीकरण करूँगी, क्योंकि आपको पता है कि सड़क सड़क वहाँ पर चौड़े नहीं है, जिसकी वजह से आए दिन स्पॉट डेथ हो, होते रहती है। और जो भी होगा, अगर मेरी पॉसिबिलिटी है तो मैं वहाँ पर फैक्ट्री का निर्माण करूँगी, जहाँ मीन्स स्मॉल स्केल ही फैक्ट्री हो, जहाँ लोग जो है अपने घर से आकर टाइम निकाल कर काम कर सके, जिसके लिए हायर एजुकेशन की ज़रूरत नहीं है, वो एक सेल्फ एम्प्लॉयमेंट होगा, ताकि लोग थोड़ा कमाएं, अपने परिवार के साथ रहें। थोड़ा कमाएं मीन्स that self sufficient हो, बाहर जाते हैं कमाते हैं और वो आधा से ज़्यादा उनका एक्सपेंस खर्च हो जाता है, परिवार से दूर रहते हैं, तो उससे
अपने लोगों को कैसे समझाएगा मैम, जिस तरीके से खास करके कहा जाता है कि AIMIM जो है सिर्फ और सिर्फ मुसलमानों की पार्टी है, उन लोगों अपने लोगों को आप कैसे समझाए कि ये नहीं मुसलमानों की पार्टी नहीं सबकी पार्टी है?
जी, सबसे पहले तो मैं बता दूं कि AIMIM जो है अगर मुसलमानों की पार्टी है और मैं हिंदू हूँ, अगर लोगों के मन में ये कन्फ्यूज़न है तो सबसे पहले ये बता दूं कि AIMIM जो है वो अंबेडकर जी को मानने वाले, एक संविधान को फॉलो करने वाली पार्टी है। वो चाहती है कि गरीबी हटे, लोगों का स्वास्थ्य स्वास्थ्य अच्छा हो, जो नीचे तबले के लोग हैं जिनका अपलिफ्टमेंट नहीं हो पा रहा है, यहाँ की जो बेटियाँ हैं वो भी आगे बढ़ें, ऊँचे पोस्ट तक जाएं, तो उस चीज़ में मैं उनको सपोर्ट करती हूँ। और रह गई बात राम और रहीम को मानने की, अगर वो पार्टी रहीम को मानती है और मैं राम को, तो अच्छी बात है कि ये एकता जो है आगे एक दिन रंग लाएगी।
तो Karakat के लोगों को कैसे कैसे समझाइएगा कि आपको वोट करे?
और उसके अलावा सना आपको मैं बता दूं कि मैं सनातनी हूँ और जो प्राचीन इतिहास रहा है हमारा, जहाँ की प्राण प्रतिष्ठा जो आपने देखा होगा अयोध्या में हुआ, वहाँ भी ऑफिशियल गेस्ट अगर पहले थे तो वो निषाद थे और मैं उसी समुदाय को बिलोंग करती हूँ। और इसके अलावा जो है मैं जीयर स्वामी जी से शंख चक्र ले चुकी हूँ। अगर मेरा मानना है कि ये सब रहते हुए मैं इस पार्टी में रह के एक साथ एकता के साथ आगे बढ़ सकती हूँ, तो मुझे ये बिलीव है कि लोग जो है उसी उम्मीदवार को वोट देंगे जो कि उनका सपोर्ट करें, जो उनको आगे अग्रसर होने के लिए उनकी गरीबी, उनकी लाचारी, उनके हेल्थ, ये सबसे उनको ऊपर उठाए।
अच्छा, आखिरी सवाल बता दीजिए, ओवैसी साहब के नाम पे वोट मांगिएगा, AIMIM के नाम पे वोट मांगिएगा या खुद के नाम पे वोट मांगिएगा?
मैं वोट जो हूँ लोगों के विकास के नाम पे मांगूंगी। लोग अगर चाहते हैं कि उनका विकास हो तो अच्छे उम्मीदवार को चुनिए, बस मेरा यही रिक्वेस्ट है।
लेकिन upendra Kushwaha जी को कैसे हराइएगा?
मेरी जो लड़ाई है वो, वो मीन्स किसी पर्टिकुलर आदमी से नहीं है, भले चुनाव में कैंडिडेट है, मेरी लड़ाई है, मैं लोगों के लिए लड़ रही हूँ, जो अच्छाई और बुराई की लड़ाई है, जो निचले स्तर और उपले स्तर, ऊपर के स्तर और जो गरीबी और अमीरी के बीच के गैप की है, मैं उसके लिए लड़ाई लड़ रही हूँ। अगर लोग ये बिलीव करते हैं, अभी तो लोग मीन्स मेरे क्षेत्र के लोग खुद ही बोल देंगे कि वो जो है मैंने उनका कितना विकास किया है, उनके डिमांड पे ही आज मैं आगे बढ़ी हूँ। और हमारे यहाँ जो है एक प्रमाण है, जो मेरा खुद का नया घर बन रहा था जो नई ज़मीन पर, वो प्लॉट जो है वो पूरी बिल्डिंग वो हॉस्पिटल में, गांधी मेडिसिटी हॉस्पिटल में तब्दील हो चुकी है। तो इससे ज़्यादा मैं क्या कहूँगी कि जिस जगह को वो गोद लिए थे वो कितना डेवलपमेंट किया और हम सास बहू ने मिलके वहाँ का कहाँ कितना डेवलपमेंट किया है। तो आप जान सकते हैं कि जब छोटे स्केल पे हम ये कर सकते हैं तो बड़े स्केल पे आएंगे तो और अच्छा करेंगे। तो लो।
चलिए, छोटे स्केल पर हम इतना काम कर रहे हैं तो बड़े स्केल पर जाएंगे तो कितना काम करेंगे। और upendra Kushwaha ने जिस गांव को गोद लिया था उसका विकास आज तक उन्होंने नहीं किया, और मैं जिस क्षेत्र से आते हुए वहाँ पर हमने बहुत सारा विकास किया है। ये उन लोगों के कहने पर ही मैं आई हूँ और AIMIM का दामन थामी हूँ, और Asaduddin Owaisi पर इनको खासा भरोसा है और Karakat की जनता से भी इनका पूरा भरोसा है। तो इनकी बातों से आप कितने सहमत और असहमत है, अपनी प्रतिक्रिया कमेंट में जवाब जोड़ दीजिएगा। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।